कि आप यह सोच रहे हैं कि हम अपना बिजनेस कैसे स्टार्ट कर सकते हैं घर बैठ कर और हमें कोई भी ज्यादा इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत ना पड़े और ऐसा बिजनेस हो जिसमें हाई प्रॉफिट हो दोस्तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसे बिजनेस क होता ही नहीं कि इन्वेस्टमेंट से आप उस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं और काफी अच्छा प्रॉफिट भी कमा सकते हैं दोस्तों मैं बात कर रहा हूं नमकीन के बिजनेस की कैसे आप इसको इस्टेबिश करेंगे इतना रूपया किस-किस चीज में लगेगा क्या रौ मेटेरियल लगेगा क्या मशीनरी प्रोड़क्ट लगेगा यह सारी की सारी चीजे मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा तो बिना कुछ देरी के वीडियो को करते हैं स्टार्ट मैं हर बिजनस में कहता हूँ कि आप लिन स्टार्ट अप्रोच का इस्तिमाल करें लिन स्टार्ट अप्रोच का मतलब यह होता है कि आप हमेशा कम इनवेंट्री में स्टार्ट करें और रैजूली स्केल करें रैजूली स्केल मतलब धीरे-धीरे स्केल करें धीरे-धीरे इससे क्या होता है, इससे आपका रिस्क कम होता है, अगर आप कम पैसे में अपना बिजनस सेट अप कर लेते हैं, तो उसमें आपका रिस्क कम रहता है Number 1 tips है मैं आपको बतानी जा रहा हूँ कि आप business start करने से पहले market research करो Market research में आपको क्या-क्याचीजे ध्यान रखनी है पहले अपनी target audience को समझे कि आपकी target audience क्या है वैसे नम्कीन तो हर कोई खाता है बच्चे भी खाते हैं, old age वाले भी खाते हैं यंग एज वाले भी खाते हैं, मैंन भी खाते हैं, वोमेन भी खाते हैं, हर एक इंसान नमकीन खाता है, मगर कुछ-कुछ ऐसे भी नमकीन होते हैं, जो हेल्थ कॉंशियस होते हैं, तो क्या आप नॉर्मली सभी के लिए नमकीन बेचना चाह रहे हो, या आप health conscious लोगों के लिए नमकीन बेचना चाहे हो यह आपकी target audience decide होनी चाहिए number two चीज आप market research में ये देखो जिस market में अपने product को बेचना चाहे हो वहाँ पर लोगों की पसंद क्या है लोग किस चीज की demand करते हैं कौन से नमकीन सबसे ज़्यादा बिखती है उस market के अंदर ठर्ड चीज market research में आपको ये करना है दोस्तों कि आप अपने competitor को analyze करो आपका competitor क्या चीज दे रहा है उसकी price क्या है ये चीज जानने की कोशिश करो फिर उसके बाद दोस्तों product selection करो product selection में कितनी variety की नमकीन बेचना चाहरो मेरा suggestion लो तो दोस्तों आप कम नमकीन से start करो कम यानि की एक या दो तीन इससे ज्यादा मत करो इससे ज्यादा करोगे तो और investment बढ़ेगा market research हो गई second चीज आए दोस्तों low cost production setup आप शुरुवात में घर से start करो कोई आपको production house खोलने के जरूरत नहीं है आप second hand चीजे लेके आओ तो उसमें आपका कम investment लगेगा आप ऐसे नमकीन वालों से बात कर सकते हैं जिनका नमकीन का business बंद हो चुका है और वो अपना जितना भी production setup बेच रहे हैं थर्ड चीज आती है दोस्तों raw material अगर आप bulk में raw material लोगे तो आपको वो सस्ते दामों में पड़ेगा और आपकी investment भी कम लगेगी फूर्ट चीज आती है दोस्तों legal registration देखिए legal registration में आपको तीन license की ज़रूरत है एक fssai का license ये license आपको आपके नमकीन में business को legally लूप से चलाने की अनुमिती देता है second चीज आती है दोस्तों GST registration अपने business का GST registration कराना बहुत ज़रूरी है थर्ड license है दोस्तों health trade license ये license भी बहुत ज़रूरी है इस license से आपका ये तय होगा कि आप जो चीज बेच रहे हैं उससे किसी भी customer की health पे कोई असर नहीं होगा तो ये तीन license बनवाना बहुत ज़रूरी है तीन license बनवाने के बाद दोस्तों fifth चीज आती है आपका branding and packaging देखे दोस्तों आप स्टार्टिंग में सिंपल और effective packaging का इस्तेमाल कर सकते हैं packaging करने के लिए दोस्तों आप paper bag और plastic pouch में packing कर सकते हैं starting में देखे आपको कोई भी ज़्यादा investment करने की ज़रूरत नहीं है starting में आपका एकड़म कम से कम budget में आपका business इसे आने लगे फिर उसके बाद धीरे दीरे आप अपनी नई नई चीजों को include करते रही है marketing करना बहुत ज़रूरी है आपके business का आगर आपने business start करा है marketing नहीं करी तो आपके business के बारे में कोई नहीं जानेगा marketing करने के लिए आप सबसे पहले आप social media पे page बना लो आज कर ज़्यादा तर लोग कहां मिलेंगे आपको social media पे तो social media का ही इस्तमाल करके अपने business को expand करना है instagram पे आप post डाल सकते हैं facebook पे आप post डाल सकते हैं और वहां से हो सके तो order निकालना start करिए नेक्स चीज आती है कि आप अपने product की sampling कर सकते हैं local market में लोगों को free में sample देना start करिए उससे क्या मिलेगा उससे आपको feedback मिलेगा और आपकी sales में भी growth होगी and also next चीज आती है आपकी sales तो नमगीं विकने के लिए सबसे पहले आपको अपने retailer से contact करना है आपके आसपास retailer होंगे और भी कहीं जगा retailer होंगे बहुत जगा retailer होंगे supplier होते हैं थर्ड चीज आप directly customer को अप्रोच करो directly customer बनाने के लिए simple सी चीज आपको मैं बता देता हूं आप e-commerce पे आजाओ यानि कि आप flip card मिशो Amazon पे आजाओ वहां पे आप अपने product को सेल करो आप registration करो उसके लिए आपका GST लगेगा और आपका एक food license लगेगा वहां पे आपने registration कर लिया registration करने के बाद आप अपने product को upload करो e-commerce से आपको directly customer मिलेंगे दूसरा source आपको build करना है दोस्तो लोकल market से आप खुद जा करके लोगों को बेचो and third source आपको create करना है दोस्तो एक social media platform से दोस्तो अब हम समझते कि आपकी investment कितनी लगी आपकी investment गई machinery में बड़तन में भट्टी खरीदने में and next आपका raw material में थर्ड चीज आपकी marketing में investment खर्च हुआ फोर्थ चीज आपका legal document बनवाने में आपका investment हुआ तिक्त चीज आपकी utilities में खर्च हुआ अगर आप अपने product की list बढ़ा देते हैं तो आपकी investment बढ़ेगी तो simply चीज आप कम product की list से start करेंगे तो आपकी कम investment लगेगी अगर आप चाहते हैं कि मैं manufacturing नहीं करना चाहता तो simply उसके लिए भी मैं आपको और अच्छा idea बता सकता हूं सबसे पहले चीज आप अपने नमकीन को wholesale rate पे खरीदें तो आपको कम rate में बढ़ेगा नमकीन सेकेंड चीज आप लिगल डॉक्यमेंट बनागे थर्ड चीज आपको flipkart Amazon Misho पे registration करना है उस नमकीन को upload करना है और फोर चीज आपको अपनी packaging पे ध्यान देना है packaging बहुत जरूरी है packaging जितनी बैटर करेंगे उससे आपके customer interact होंगे आप अपने social media पे पेज बना लें social media पेज बनानी के बाद आपको simply वहां पे अपने नमकीन को upload कर देना है नमकीन upload करेंगे वहां से भी आपको order मिलेंगे और e-commerce से भी आपको order मिलेंगे तो simply आपने कोई भी manufacturing नहीं खोली अब दीरे-दीरे जब आपकी income बढ़ने लगे तो आप दीरे-दीरे manufacturing में भी गुच सकते हैं इस तरीके से आप अपनी business को start कर सकते हैं दोस्तों आखरी में मैं आपको एक suggestion देना चाहूंगा financial management देखिए आप investment कितना भी करें उसका आपके पास हिसाब लिखा होना चाहिए कि मैंने कितना रुपय इनवेस्ट किया और मैंने कहीं फिजूर खर्च तो नहीं किया मैंने कहीं unnecessary खर्च तो नहीं किये यह आपका एकदम लिख पाएंगे दोस्तो तो सिंपली चीज आपने कितना रुपय खर्च किया कितना रुपय आपको profit मिला कितना रुपय मैंने unnecessary खर्च किया unnecessary अगर आपने गलती से भी खर्च करें तो वह भी लिख लो अगर आप चाहते हो कि मैं कोई ऐसा business idea बताऊं जो आपको पसंद आए तो comment section में comment करें मैं आपके लिए वह business idea लेके आँगा जो आप comment में पूछेंगे तो comment में ज्यादा से ज्यादा business idea डालें ताकि मैं उन पे वीडियो बना सकूँ और उनको अच्छी तरीके से explain कर सको कि आप कैसे start कर सकते हैं कैसे आप run कर सकते हैं so i hope आपको यी वीडियो पसंद आए होगी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like कर देना and channel पर नहीं तो चानल को subscribe कर देना पास मी bell icon को press कर देना so चली चाहिज मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक त्यडे जय हिंद